एक रात लगाया और 20 साल पुराना जोडों और घुटनों का दर्द बिलकुल ठीक हो गया आप भी इसको जरूरा जमाए नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे को बना कर दिखाऊंगा जिसका प्रियोग करने से चाहे आपका जोडों और घुटनों का दर्द कितना भी पुराने से पुराना हो दोस्तों वो भी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगा वैसी तो दोस्तों जो मुख्य नुस्खा है वो तो मैं आपको बना कर दिखाऊंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दू कि इसके साथ में यदि आप एक खाने वाला नुस्खा भी अपनाएंगे तब आपको और भी तेजी से इसके चमतकारी फाइदे होंगे और वो खाने वाला नुस्खा ये है कि आपने क्या करना है हर रोच रात को सोते से मैं एक चमच मेथी दाना कर लेकर उसको एक गिलास इसके साथ में इस नुस्खे को जो अभी हम इस वीडियो में आपको बना कर दिखाएंगे इसका प्रयोग आपने रात को सोते समय या दिन में भी आप एक बार कर सकते हैं और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे चाहे आपके जोड़ों और घुटमों क दर्द कितना भी पुराने से पुराना हो वो भी दोस्तों बिलकुल सही होजेगा अब ये काम कैसे करेगा दोस्तों जो अभी अपने खाने वाला नुस्खा मैंने आपको बताया वो क्या करेगा वो कैल्सियम का खजाना है आपकी सरीर की हडियों को वज्जर के समान बन जाएगी तो आपको इस वज़े से कोई दर्द नहीं होगा और वैसे भी जो मैक्सिमम दर्द होता है वो होता है केल्सियम की कमी के कान यानि आपकी एक समस्या दूर हो जाएगी और ये नुस्खा आपके दर्द को हरने का काम करेगा जब आप उस नुस्खे को लेने के बैक्टरियल होती है एंटी सेप्टिक का काम करती है जो आपके सभी तरहे के दर्द को हरने का काम करती है दूसरा एक चमच गुड दोस्तों गुड आप जितना पुराना गुड हो आप वो ही ले वो इसके लिए सबसे बैस्ट है नए गुड के जिगहें आप पुराना अब जो तीसरी से में सामगरी है वो है दोस्तों चूना दोस्तों चूना भी बहुत जबरदस्त है आपकी हाड़ियों को मजबूत बनाने के लिए आपके सरीर के दर्द को हारने के लिए और जो चोतिस के लिए सामगरी चाहिए वो चाहिए पानी यानि आपको शिर्ख ये एक चम्मच गुड और एक चुटकी चूने के लेकर किसी कटोरी या किसी बरतन में इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से, अब इसमें आपको जिरूरत के नुसार पानी डाल देना है, जितने में ये अच्छा आपका गाडा पेश्ट बन जाए, जैसे कि ये हमने इसमें प जोते समय इसको जहां भी आपको दर्द है, जैसे आपके घुटनों में दर्द है, तो घुटनों के उपर इसको अच्छी तरह से सर्कुलर मोसन में मसाज करनी है, मसाज करनी है आपको आठ से दस मिंट तक और उसके बाद इसके उपर कोई भी गरम कपड़ा बांध कर, गर जुटनों का दर्द हो, जैसे गुटनों का दर्द हो, उसका बिल्कुल जड़ से इलाज करतें, और अपने सरीर की हड़ियों को भी वजर के समान मसबूत बनादें, तो दोस्तों देर किस बात की है, यदि आप भी दर्द से परिशान है, या आपका कोई रिलेटिव जान क अगर दर्द से परिशाल हैं, तो अभी इस विडियो को उसको टैक कर दीजी, ताकि वो भी इस नुस्खे को अपने घर पर बनाएं, इस नुस्खे का पर्योंकरें, और अपने दर्द का इलाज कर दें, तो दोश्तों, यह थी हमारी विडियो, अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजे ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे बात उस्तोख